नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने CM uddhav thackeray और Sanjay Raut को दिया है करारा जवाब। और Devendra Fadnavis की तरफ से कहा गया है कि शिवसेना जब तक उनके साथ थी, BJP के साथ थी, तब तक पहले नंबर पे थी और अब चौथे नंबर की पार्टी हो गई है शिवसेना। आपको बता दें कि बाला साहब ठाकरे की छियानवीं जयंती के मौके पर uddhav thackeray ने BJP के ऊपर तंज कसा और कहा कि BJP के साथ पच्चीस साल का गठबंधन जो शिवसेना का था वो खराब हो चुका है और पच्चीस साल uddhav thackeray ने अपने खराब किए और उसी को लेकर आज करारा जवाब दिया गया है Devendra Fadnavis की तरफ से Sanjay Raut और uddhav thackeray को। Devendra Fadnavis ने कहा है कि जिस वक्त पर शिवसेना का उदय भी नहीं हुआ था उस वक्त पर BJP का एक महाराष्ट्र में एक नगर सेवक और एक विधायक था। और इसके साथ ही Devendra Fadnavis ने कहा है कि उन्नीस सौ चौरासी में भी शिवसेना ने अपने चुनाव चिन्ह पर नहीं बल्कि BJP के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ा था और ऐसे ही मनोहर लाल जोशी को मुख्यमंत्री बनाया गया था उन्नीस सौ चौरासी में महाराष्ट्र का। और जो बात uddhav thackeray की तरफ से कही गई कि पच्चीस साल का गठबंधन करके उनका टाइम खराब हुआ, गठबंधन सड़ चुका है, इस पर भी जवाब दिया है Devendra Fadnavis ने। Devendra Fadnavis ने कहा है कि दो हज़ार बारह तक बाला साहब ठाकरे के नेतृत्व में ये गठबंधन रहा था और बाला साहब ठाकरे ने ही ये गठबंधन किया है और उसके शीर्ष नेता जो थे वो बाला साहब ठाकरे थे, यानी कि आज उनकी नीतियों पर नहीं चल रही है शिवसेना। और वहीं दूसरी तरफ पलटवार किया, यानी कि एक और बड़ा पलटवार भी किया गया है शिवसेना के ऊपर। और Devendra Fadnavis ने कहा है कि जब तक शिवसेना BJP के साथ थी महाराष्ट्र में नंबर वन की पार्टी शिवसेना थी, पर आज शिवसेना महाराष्ट्र में नंबर चार की पार्टी हो चुकी है। BJP की फिर एक बार सरकार महाराष्ट्र में आएगी और जनता ने यह दिखा दिया है कि जनता आखिरकार महाराष्ट्र में किसकी सरकार चाहती है। आपको बता दें कि जिस तरीके से आज Devendra Fadnavis ने करारा जवाब दिया है राज्य के मुख्यमंत्री uddhav thackeray के लिए और किस तरीके से बताया है कि जिस वक्त पर शिवसेना का उदय भी नहीं हुआ था, शिवसेना का कोई भी व्यक्ति नहीं था और जिस वक्त गठन भी नहीं हुआ था शिवसेना का, BJP उससे पहले से ही महाराष्ट्र में राजनीति करती आ रही है और विधायक भी था और नगर सेवक भी था। आपको बता दें कि जहां एक तरफ uddhav thackeray को करारा जवाब दिया है Devendra Fadnavis ने और वहीं दूसरी तरफ पलटवार भी किया है Sanjay Raut के उस बयान को लेकर जो कि Sanjay Raut ने कल दिया था। Sanjay Raut ने कहा था कि बाबर के बाद शिवसेना की लहर थी पूरे देश में, अगर चुनाव लड़ती शिवसेना तो आज देश का प्रधानमंत्री शिवसेना का होता। उस बयान को लेकर भी आज Devendra Fadnavis ने अपनी प्रेस वार्ता में कहा है कि जिस तरीके से आज ओवर कॉन्फिडेंट होकर Sanjay Raut जिस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं, अगर उन्नीस सौ चौरासी के बाद की बात अगर Sanjay Raut कर रहे हैं कि बाबर के बाद शिवसेना की लहर थी, तो उत्तर प्रदेश में एक सौ अस्सी प्रत्याशियों को लेकर चुनाव लड़ा था शिवसेना ने और एक सौ प्रत्याशियों की जमानत जब्त हो गई थी उत्तर प्रदेश में। ये था शिवसेना का हाल और जनता ने उस वक्त पे भी शिवसेना को नकार दिया था। भारतीय जनता पार्टी अभी भी नंबर वन है और नंबर वन ही रहेगी। और वहीं दूसरी तरफ जो कल शिवसेना के नेता या फिर हम uddhav thackeray कहें या Sanjay Raut, इनकी तरफ से BJP को लेकर कहा गया कि हिंदू सिर्फ सत्ता में आने के लिए हिंदुत्व का इस्तेमाल करती है, इसको लेकर भी जवाब दिया है आज Devendra Fadnavis ने और कहा है कि शिवसेना का हिंदुत्व सिर्फ कागज में है और भाषणों में है। इसके अलावा तमाम ऐसी समस्याएं हैं महाराष्ट्र में जो हिंदुत्व को लेकर है, जिनका समाधान नहीं किया है। यहीं पर Devendra Fadnavis ने ये, ये भी कहा है कि दुर्गाणी के साधारण से कल्याण के लिए भी कोई विशेष चीज काम नहीं कर पाए uddhav thackeray और आज राम मंदिर को लेकर तमाम छिटाकशी कर रहे हैं। ये दिखाता है कि आखिरकार uddhav thackeray का हिंदुत्व कहां से uddhav thackeray सीख रहे हैं और कैसा हिंदुत्व है uddhav thackeray का। इसी बीच आपको ये भी बता दें कि Devendra Fadnavis ने यह भी कहा कि कौन कहां खड़ा है, आज ये uddhav thackeray को समझना चाहिए। और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि बाला साहब ठाकरे की छियानवीं जयंती के मौके पर हमने ट्वीट किए, हमने बधाइयां दी, पर Congress के किसी भी नेता ने क्या इस तरीके से कोई बधाई दी आज? और इसी को लाचारी कहते हैं। जिस तरीके से इन तीनों पार्टियों का गठबंधन महाराष्ट्र में एनसीपी, Congress और शिवसेना का है, इसको आज Devendra Fadnavis ने लाचारी बताया है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने आज पलटवार तो किया है, करारा जवाब भी मुख्यमंत्री uddhav thackeray और Sanjay Raut को दिया है। और इससे पहले BJP नेता राम कदम से लेकर और स्पोक्स पर्सन संबित पात्रा भी बयानबाजी कर चुके हैं इस पूरे प्रकरण को लेकर और जवाब भी दिया गया था। और राम कदम ने तो ये तक कह दिया था कि शिवसेना यानी कि आज उनके बताए हुए दर मार्ग पर भी नहीं चल रही है शिवसेना, जो कि बाला साहब ठाकरे ने नीतियां शिवसेना के लिए बनाई थी, क्योंकि शिवसेना के लिए हमें शिवसेना के प्रमुख यानी कि बाला साहब ठाकरे, हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे हमेशा कहा करते थे कि वो Congress के साथ कभी भी गठबंधन नहीं करेंगे। अगर ऐसा कोई मौका आता भी है, अगर उन्हें Congress के साथ गठबंधन करना पड़े तो वो उस वक्त पर शिवसेना पार्टी को निरस्त करना समझेंगे, सही समझेंगे, खत्म करना सही समझेंगे, पर Congress के साथ कभी भी गठबंधन नहीं करेंगे। और Congress के साथ, Congress के लिए वो किस तरीके से भाषा का इस्तेमाल करते थे ये भी आज हमारे देश की जनता अच्छी तरीके से जानती है। और इन्हीं शब्दों का इस्तेमाल किया गया BJP के स्पोक्स पर्सन संबित पात्रा की तरफ से। आपको बता दें कि 2019 में विधानसभा चुनाव के बाद से ही BJP और शिवसेना अब एक दूसरे से अलग हो चुकी हैं। 25 साल का गठबंधन 2019 में ही टूट चुका था, पर उसके बावजूद भी आज तीनों पार्टियों से शिवसेना की बात बनती हुई नहीं दिखाई देती है। जहां एक तरफ इन तीनों पार्टियों की सरकार है महाराष्ट्र में, पर BJP को लेकर हमेशा ही तंज कसा जाता है Maha Vikas Aghadi सरकार की तरफ से।
और शिवसेना की तरफ से। और यही बड़ा कारण है कि कल Sanjay Raut ने यह तक कह दिया कि बाबर के बाद शिवसेना की लहर थी और आज प्रधानमंत्री उनका होता और इसीलिए उन्होंने कभी चुनाव नहीं लड़ा, क्योंकि उन्होंने सारी चीजें BJP के लिए छोड़ दी। और वहीं BJP की तरफ से इतिहास बताया जा रहा है आज शिवसेना के शिवसेना का कि किस तरीके से शिवसेना अगर BJP के साथ अगर चुनाव ना लड़ती तो क्या हाल आज महाराष्ट्र में होता शिवसेना का। और जिस तरीके से आज उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने की तैयारी की जा रही है, इसी के साथ आपको बता दें कि 2019 में Maha Vikas Aghadi सरकार का उदय तो हुआ, पर वहीं पर यह गठबंधन पूरी तरीके से टूट गया, जहां कई बार ऐसे तरीके की चीजें निकलकर सामने आती हैं कि BJP और शिवसेना, मतलब जो शिवसेना है वो BJP के साथ गठबंधन करना चाहती है, तो वहीं दूसरी तरफ uddhav thackeray हमेशा ही Devendra Fadnavis और उनकी सरकार को लेकर अभी भी सदमे में ही दिखाई देते हैं, क्योंकि जहां एक तरफ uddhav thackeray 2019 से ही अपनी सरकार चाहते थे, मुख्यमंत्री अपने बेटे को बनाना चाहते थे, और आज अगर मुख्यमंत्री की भी कुर्सी uddhav thackeray के पास है और नेता प्रतिपक्ष है, यानी कि विपक्ष में बैठी हुई BJP भी आज इतना बड़ा खतरा बन चुकी है शिवसेना के लिए कि जिसको लेकर आज इस तरीके से बयानबाजी uddhav thackeray और शिवसेना की तरफ से की जाती है। तो वहीं कल uddhav thackeray ने इस बात का भी जिक्र किया कि BJP हमेशा ये कहती है, देश के गृह मंत्री हमेशा ये कहते हैं कि दम है तो वो अकेले चुनाव लड़िए। तो इस पर भी uddhav thackeray ने कहा था कि हाँ, हम अकेले चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं, पर केंद्र सरकार को अपनी शक्तियों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इस तरीके से हम भी तैयार हैं। और uddhav thackeray ने यह भी कहा कि ईडी और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट एजेंसियों का इस्तेमाल ना करे। एजेंसियों का डर uddhav thackeray के लिए इसीलिए सता रहा है क्योंकि 2019 के बाद जिस तरीके से ये सरकार तीन पार्टियों की आपस में बनी हुई है और तीनों पार्टियों के नेताओं के ही घोटाले निकलकर सामने आते रहते हैं, और BJP जो आज महाराष्ट्र में विपक्ष की भूमिका में है वो तीनों पार्टियों के घोटाले निकालकर सामने रखती है जनता के। और आज ये बात कही भी गई है Devendra Fadnavis की तरफ से कि जब तक शिवसेना BJP के साथ थी तब तक नंबर वन की पार्टी थी और अब वो नंबर चार की पार्टी हो चुकी है। तो आज ये शायद महाराष्ट्र की जनता भी सही तरीके से समझ रही है, क्योंकि अगर निकाय चुनाव के रिजल्टों पे भी हम नजर डालें तो वहां पर भी अभी तक जिस शिवसेना की अच्छी खासी सीटें आया करती थी, अब वो शिवसेना ही तीसरे चौथे नंबर पर जाती हुई दिखाई दे रही है। और जिस तरीके से मार्जिन और जनता का जो विश्वास है वो शिवसेना से पूरी तरीके से हटता हुआ नजर आ रहा है। वो छोटे मोटे चुनाव भी जो महाराष्ट्र में इन दिनों हो रहे हैं उसके रिजल्ट पर भी नजर डाल के आज जनता बता सकती है कि किस तरीके का हाल आज शिवसेना का महाराष्ट्र में हो गया है। अब देखना अहम यह होगा कि जिस तरीके से दोनों पार्टी दोनों पार्टियों के बीच में एक दूसरे के ऊपर तंज कसे जाते हैं, तो ये तंज का जो मामला है ये 2020 के बाद ही शुरू हुआ है, क्योंकि उससे पहले ये दोनों पार्टियां ही एक दूसरे के साथ गठबंधन में थी। और विधानसभा के चुनाव जो 2019 में हुए थे उस वक्त पर भी अगर शिवसेना की छप्पन सीटें आई थी तो वो भी इसीलिए आई थी क्योंकि चुनाव प्रचार जो महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव को लेकर हुआ था वो BJP के चेहरे पर हुआ था और BJP के ही मुख्यमंत्री का चेहरा Devendra Fadnavis को रखा गया था और लगातार प्रचार रैलियां की गई थी। देश के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री से लेकर तमाम नेताओं ने महाराष्ट्र में रैलियां की थी और जैसे ही अक्टूबर के महीने में चुनाव रिजल्ट सामने आया कि भारतीय जनता पार्टी और बीजे और शिवसेना के अलायंस को काफी अच्छी सीटें मिली हैं और उसके बाद ही शिवसेना ने ये होड़ लगा दी कि आज जो मुख्यमंत्री हैं वो महाराष्ट्र के, उन्होंने कहा कि मुझे अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाना है। इस बात को लेकर मेरी पहले ही बात हो रखी थी देश के गृह मंत्री अमित शाह से, बल्कि वहां पर साफ इस तरीके से झूठ बोला गया और यही बड़ा कारण था कि सिर्फ सत्ता के लालच में uddhav thackeray ने एनसीपी और Congress जैसी पार्टियों के साथ गठबंधन करके सरकार बनाई और आज ऐसी पार्टियों के साथ सत्ता में आए बैठे हैं uddhav thackeray, जो कि जयंती के मौके पर भी, यानी कि बाला साहब ठाकरे की जयंती के मौके पर भी उनके लिए कोई शुभकामनाएं नहीं देती, क्योंकि जिस तरीके से इन तीनों पार्टियों की विचारधाराएं हैं वो एक दूसरे से बिल्कुल भी मैच नहीं खाती हैं। सिर्फ BJP को दूर रखने के लिए सत्ता से इस गठबंधन का इस गठबंधन को 2019 में किया गया था और आज महाराष्ट्र की जनता इस बात को भली भांति जानती है। इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।